विश्व योगा दिवस के अवसर पर 21 जून को जिला अस्पताल अपने मरीजों के लिए सुभा आट बजे से दस बुजित तक योगा का कारिक्रम आयोजित करेगा जिसके संबंद में जिला अस्पताल के प्रमुक चिकिस्सा अधिक्षक डॉक्टर अभैचंदर शिर्वास्तों ने बताया कि योगा कारिक्रम में पोस्ट कोविड मरीजों के अलावा नौन कोविड मरीज भी योगा कर सकेंगे इसके अलावा अस्पताल के अधिकारी और करमचारी भी योगा में शामिल होंगे मुकित चिकसा अधिक्षक डॉक्टर अभैचन शिर्वास्तों ने बताया कि COVID-19 के मरीजों को योगा से विशेश राहत मिलेगी और जिन मरीजों को सांस लेने की दिक्कत है वह योगा कारिक्रम में अवश्य शामिल हो उन्होंने कहा कि इसके लिए रेजिस्टरेशन कराने की अपील की गई थी लेकिन अभी तक किसी भी वैक्ति ने रेजिस्टरेशन नहीं कराया है फिलहाल 21 जून को जिला स्पताल न्यू ओपीडी के हॉल में योगा कारिक्रम आयोजित करेगा और लोगों को स्वास के प्रती उचित मार्ग दर्शन भी देगा इस संबन्द में गुरपुर्णियू से बात करते हुए जिला चिकसाला के प्रमुक चिकसाद हिक्षक डॉक्टर अभैचंदर शिर्वास्तों ने कहा हम सभी जानते हैं कि 21 जून को हम विस योगा दिवस के रूप में मनाते हैं इस दिवस के रूप दिवस में सभी लोग कार्यावलों में योगा कराने की कोशिस करते हैं अपनी स्टाफ के लिए हैं यहाँ पर मैंने पहले भी अग्रे किया था कि जो पोस्ट कोविट मरीज हैं जिनको किसी भी तरह की सांस की परसानी या शरीर में दर्द रहता है वो योगा आके करें इनसे बहुत अच्छा फाइदा होगा इस संबंध में हमें अभी तक कोई रिशेशन प्राप नहीं हुआ मॉबाल लंबर भी दिये गए थे फिर एक बार आग्रा है कि जो भी कोईट के मरीज हो जिनको किसी भी तरह की साइकलोजकल सांस लेने में परसानी या उनको किसी भी तरह की मांसिक परसानी होती हो उहां आके हमारे योगा टीचर से उसके लिए क्या योगा उचित रहेगा, उचित रहे लेकर वो कर सकते हैं, साथ में वो और डिमांस्टेट भी करके वो बता देगा, ये तो नॉर्मल वे में कोविट और नान कोविट दोनों मरीजों के लिए जनता के लिए संदेश है, फिलाल 21 जून को हम 20 योगा दिवस के दिन अपने अधिकारियों और क्रमचारियों को योगा भ्यास कराएंगे, इसके लिए योगस्तल चैनित कर लिया गया है, चोकि बरसाद का मोसम चल ला है, इसलिए लान में ये सुब्धाम नहीं दे सकते हैं, न्यू ओपीडी के हाल में इसका इंतजाम किया जा रहा है, उहाँ पर हमारे सभी अधिकारी क्रमचारी उसमें परतिभाग करेंगे, और विस योगा दिवस को सफल बनाने के लिए एक जन संदेश देंगे, समय क्या होगा सभी जाइज चाँ, सुब़ा आठ से नौ.